गुड मॉर्निंग। घूम घाम कर लौट आए हैं और अब चलिए क्या क्या वहाँ से लाए हैं वो भी आपसे सब साझा करूँगी और देखती हूँ छत पर बगीचे का क्या हाल है। लाए तो खूब सारी चीज़ें हैं, पर सबसे पहले दिखा देते हैं आपको ये नए कुशन लाए हैं और सोच रही हूँ कि जब लाई हूँ तो अभी बदल देती हूँ। देखो घर में कुछ थोड़ा बहुत चेंज करते रहें तो बहुत अच्छा लगता है, और अगर हम सोफ़ा नहीं बदल सकते या सोफ़ा कवर नहीं बदल पा रहे तो कुछ कुशन ही, कुशन कवर ही बदल दें तो बिल्कुल लुक नया हो जाता है। तो जो मेरा ये घर है इसकी दीवारें वाइट हैं तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन खुले रहते हैं। ये कवर जो मैं उतार रही हूँ ये मैंने पुराने कुर्ते से बनाया था और आपने वीडियो नहीं देखा होगा तो मैं लिंक दे दूँगी, आप देख लेना। पुराने कुर्ते से भी, पुराने कपड़ों से बहुत अच्छे कवर बन जाते हैं। और ये मुझे नया डिजिटल प्रिंट के कवर में लाई हूँ, मुझे अच्छा लगा तो ले आई, कुछ थोड़ा सा यूनिक दिखा तो ले आई। और कुशन कवर का तो ऐसा है कि हम जितने खरीद लें कम ही है। हाँ ये ज़रूर है कि इनमें आजकल जो अंदर का अस्तर रहता है बड़ा डिस्पोजेबल जैसा कपड़ा लगा रहता है, तो थोड़े दिन बाद ही जहाँ दो चार बार धुला तो वो कपड़ा ख़राब हो जाता है और बाहर का कपड़ा अच्छा बना रहता है। पर शायद इसीलिए कि आजकल हर चीज़ यूज़ एंड थ्रो, क्योंकि अगर वो मजबूत देंगे तो फिर नया कौन खरीदेगा। और देखिए कुछ कवर पुराने ही हैं और सोफ़ा बैग भी मैंने हटा दिया है, नीचे का वो कवर पुराना ही, कुछ नया नहीं किया, बस केवल कुछ कुशन कवर, टोटल पांच कुशन कवर मैंने चेंज कर दिए हैं। और सोफ़े बड़े हैं तो कुल मिलाकर कुशन तो ज़्यादा है, दस कुशन है वैसे टोटल, उसमें से मैंने पांच पुराने ही रखे हैं और पांच नए चेंज कर दिए हैं। और मेरे जो पर्दे हैं उनमें ऑरेंज शेड खूब है, और जो मेरी दीवार पर वो जो मछलियाँ बनी हैं उनमें भी कई शेड हैं, मल्टी कलर है। तो मैंने बस मल्टी कलर ही कुशन लेकर आई हूँ, मैं एक रंग के नहीं लाई। और ऐसे करने से क्या घर में थोड़ा सा रंग ऐड हो जाता है, बाकी तो दीवारें सफ़ेद हैं। देखिए सफ़ेद पेंट के साथ बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, इसलिए सफ़ेद पेंट कराना अच्छा रहता है। आप चलो चलते हैं छत पर। ड्राइंग रूम तो सज गया और इतने दिन छत हमने सूनी छोड़ी, यानी कि बगीचा जब करते हैं तो जब छोड़ के जाते हैं तो थोड़ा तो उपेक्षित होता है, पर ज़्यादा कुछ नहीं हुआ। आज मैं आपसे गार्डन को लेकर खूब सारी बातें करूंगी, क्योंकि बहुत कम लोग हैं जो छत पर गार्डनिंग कर रहे हैं। और छत पर बागवानी को लेकर लोगों में बहुत सारे मिथक हैं कि कुछ होता नहीं है, सब ऐसे ही कहते हैं लोग, और या फिर बहुत कठिन है, या इसका कोई विशेष उपयोग नहीं है क्योंकि हमें सब्जी तो बाज़ार से ख़रीदनी ही पड़ती है। हाँ, ये सच है कि सब्जी बाज़ार से ख़रीदनी पड़ती है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप अगर थोड़ा सा थोड़ा सा गहराई से सोचेंगे तो आपको इसके ढेर सारे बेनिफिट दिखेंगे।
ये देखिए टूटने के लिए तैयार है। आज हम सोच रहे हैं गाजर और broccoli को हल्का ब्लांच करके मैं नाश्ता बनाती हूँ और मैंने इसका वीडियो भी मैं आपको लिंक में दे दूँगी, इसी चैनल पर मिल जाएगा आपको। तो क्या होता है, हेल्दी सब्जियाँ खाने को मिलती हैं। अब कुछ लोग कहते हैं कि उनकी सब्जियाँ होती नहीं, तो कोई बात नहीं, आप मिला जुला गार्डन लगाएं, यानी कि फ्लोरल भी लगाएं और सब्जियाँ भी। तो सब्जियाँ क्या है, करते करते आप सीख जाएंगे। ऐसे थोड़ी सी ट्रेनिंग, कृषि एक विज्ञान है तो थोड़ी सी ट्रेनिंग लेनी ही पड़ती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हमने लगा दिया और हो गया। तो करते करते आप सीख जाएंगे। और रही बात, जब फूल लगाया आपने, फूलों के पौधे लगाए, या कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो सिर्फ पत्ते होते हैं, जिनके पत्ते खूबसूरत होते हैं और वो हरियाली देते हैं, लेकिन आप इसको वैज्ञानिक तरीके से सोचें कि ये धरती है और धरती पर ये जो प्रकृति है, प्रकृति का हर जीव जंतु, हर पौधा उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि हम। अगर ये सब हैं तो ही हम हैं, इनके बीच में ही हम स्व-, स्वस्थ हैं। एक एक करके जैसे जैसे प्रजातियां जानवरों की या पौधों की खत्म होती जाएंगी तो हम भी खत्म हो जाएंगे। ये एक संतुलन है जो नेचर ने स्वयं बनाया है और हमने महानगर तो बसाए और ये संतुलन बिगाड़ दिया। तो जो terrace gardening है, छत पर बागवानी है, ये एक बूंद ही सही या एक एक तिनका ही सही प्रयास है उस संतुलन को साधने का। मान लीजिए आपने फाइकस ग्रुप के कुछ पौधे लगा दिए हैं जिनमें सिर्फ पत्ते ही पत्ते हैं, कोई हरियाली नहीं है, लेकिन और आपको कोई सब्जी भी नहीं मिल रही, लेकिन जितनी देर आप उन पेड़ पौधों के बीच बैठते हैं तो वो संतुलन कायम होता है। कैसा संतुलन? कि जो कार्बन डाइऑक्साइड हम छोड़ रहे हैं वो उसे ग्रहण कर रहे हैं और वो ऑक्सीजन छोड़ रहे हैं जिसे हम ग्रहण कर रहे हैं। तो ये जो संतुलन है ये बहुत ज़रूरी है। कोरोना काल में तो देखिए <laughs> हमें ऑक्सीजन की कीमत अच्छे से समझ में आ गई। तो बिल्कुल मत सोचिए, बस आदत डालिए कि छत के किसी भी कोने में, घर के किसी भी कोने में, बालकनी में, जहां आपकी जगह है, कुछ नहीं हो नहीं है तो दीवार पर वर्टिकल जो पौधा मिल जाए, देसी पौधा, आसपास का कोई भी पौधा जिसमें भले ही सिर्फ पत्तियां हों, हरियाली हो, फूल हों तो बहुत अच्छी बात। ये देखिए कितने अच्छे बैंगन निकल आए हैं। कौन कहता है कि छत पर सब्जी नहीं होती, और ये तो देखिए चेरी।
जो मेरा पहला चैनल है ना, इंडियन टेरेस गार्डनिंग आर्ट, उस पर तो मैं डिटेल में ये वीडियो डालती हूँ। आज आपको भी मैं दिखा दे रही हूँ, लौट के आई हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि आप लोग जो इस चैनल पे मुझसे जुड़े हैं उसमें से ज़्यादातर उस चैनल पे हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। तो जिन्होंने वो नहीं देखा है या जो हरियाली से नहीं जुड़े हैं, मेरी कोशिश है कि हर व्यक्ति अपने घर में अपनी छत पर चार पांच पौधे लगाए, और अगर हर व्यक्ति ऐसे ही लगाएगा तो आप सोच के देखिए कि हर घर में थोड़ा सा हवा शुद्ध होगी। केवल हवा शुद्ध की ही बात नहीं है। एक तो देखिए आपका वैज्ञानिक तरीके से मैंने समझाया कि हवा को ये शुद्ध करते हैं। इसके बाद हम प्रकृति का हिस्सा हैं, हम प्रकृति में सह अस्तित्व की बात होती है, सब तरह के जानवर पक्षी, तो जो ये डरते हैं ना कि कीड़े आएंगे मकोड़े आएंगे, ऐसे डरने की ज़रूरत नहीं है, वो हमें नुकसान नहीं पहुंचाते, उनका अपना जीवन है। तो छत पर चिड़ियाँ आती हैं, मेरी छत तो चूँकि पूरी तरह से हरी भरी है तो इतने तरह के पक्षी आते हैं। अभी कुछ दिन पहले एक पक्षी आया था जो किंग फिशर था, इससे पहले मैंने नज़दीक से कभी नहीं देखा, और मैं सुबह सुबह छत पे गई तो देखा कि बहुत ही खूबसूरत नीले रंग का पक्षी है। पहले तो मुझे लगा कि शायद नीलकंठ है, फिर गौर से देखा तो नीलकंठ नहीं था, वो वो किंग फिशर था। और आसपास पार्क है तो वहाँ भी ऊंचे पेड़ हैं और छत पर मेरे बहुत बगीचा है। तो देखिए आप तितली, भौरे, कई तरह की चिड़ियाँ, कई तरह के पंछी, कबूतर, गिलहरी, आप जब इस सब के बीच बैठते हैं ना तो आप पूरे हो जाते हैं। हम तभी तक पूरे हैं जब तक हम प्रकृति की हर संरचना के साथ जुड़े हैं। ये हमने किया ज़रूर है कि बस हम सबको ख़त्म करके सब कुछ हमारा और हम ही हम जिएं, और उसके ही परिणाम हैं जो आज का जो परिवेश बदला है, आज जो बीमारियां आ रही हैं। तो आप छत पे बगीचा लगाएंगे, दस बार ऊपर नीचे चढ़ेंगे तो बॉडी एक्सरसाइज हो जाएगी, जिम जाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए कितनी अच्छी भाजियाँ। अब आप सरसों का साग घर में खाते हैं, मेथी लगी है, बथुआ लगा है, सोहा लगा है, पालक है, सरसों भी है, सब है। और ये जो पेस्टिसाइड रहित साग आप खाएंगे ना तो इसका स्वाद ही अलग है। तो मैं ये तो नहीं कहती कि आप छत पर सब्जियां लगाएंगे तो आपको मार्केट से सब्जी नहीं खरीदनी पड़ेगी, आपको खरीदनी पड़ेगी, लेकिन कुछ सब्जियां मिलेंगी और आपको ये पता चलेगा कि सब्जियां कैसे उगती हैं। आप अपनी नई पीढ़ी बच्चों को नज़दीक से उगते हुए फ्रूट दिखा पाएंगे। कुल मिलाकर हम प्रकृति से जुड़ेंगे। जो व्यक्ति प्रकृति से नहीं जुड़ता वो अधूरा है।
आप जुड़कर देखिए, जब हम ऊब जाते हैं महानगर से तो फिर हम हिल स्टेशन जाते हैं या कि हम कहीं जंगलों में घूमते हैं और तब हम हरे भरे बगीचों में घूमते हैं, तब हम नेचर से जुड़ के खुशी महसूस करते हैं। तो अपनी छत पर ही एक छोटा सा गार्डन बनाइए, आपको बहुत मज़ा आएगा। देखिए गोभी, हुआ ये कि मैं चली गई ना और मैं पानी की व्यवस्था कर गई थी, तो थोड़ा सा नेग्लिजेंस हुई है, तो कुछ सब्जियां मेरी मुरझाई हैं, लेकिन मरा कुछ भी नहीं है। तो अब आप भी कर सकते हैं बागवानी की शुरुआत। अगर शुरुआत करें तो या तो बरसात से करें या फिर ठंड से करें। कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।